साथियों, डबल इंजिन के सरकार, इन सरकार के होने से, चीजें कैसे बदलती हैं, विकास पर लगे हुए ब्रेक कैसे हटते हैं, इसका बहुत बड़ा उदारण, रिशी केस कर्ण प्रयाग रेल लाइन है, रिशी केस कर्ण प्रयाग रेल लाइन का काम, एक दसक पहले शुरू होना था, लेकिन, पिछली ब्रेक वाली सरकार, ब्रेक पर ब्रेक ही लगाती रही, 2011 से 2014 तक उनकी यहां भी भारत सरकार में भी उनकी सरकार थी, केंद्र में और राज में दोनों सरकारे उनकी थी, यानि, डबल ब्रेक वाली सरकार, डबल ब्रेक वाली सरकार द्वारा, इन तीन चार सालों में, इतने बड़े काम के लिए केवल, चार करोड रुपिये खर्च किये गए, केवल चार करोड, 2014 में जब केंद्र में, आपने मुझे सेवा करने का आउसर दिया, हमारी सरकार आई, तो एक ब्रेक हमने हटाया, हमने रिशी केज, कन प्रयाग, रेल लाइन के लिए, प्रयाज सुरू किये, लेकिन दिल्ली से हम जोर लगाते थे, देहराजुन से ब्रेक लगा दिया जाता था, 2017 में, जब देहराजुन में डबल एंजिन की सरकार आई, उसके बाद से, करीब साड़े पांच हजार करोड रुपे खर्च किये जा चुके हैं, आप कलपणा कीजिए, ये ब्रेक लगाने वालों ने चार करोड खर्चा, और दो एंजिन लग गए, डबल एंजिन लग गए, तो पांच हजार करोड लग गया, जल्द ही पाहडों पर रेल का ये बड़ा काम पूरा हो जाएगा, चार चार पांच पांच पीड़ी ने इंतजार किया है, पांच पांच पीड़ी के इंतजार काया, उन सपनों को पूरा करने के लिए हम लगे हुए है, इसी तरह दिल्ली देहरादून हाइवे का काम भी, अटल विहारी वाजपाई जी की सरकार के समय दो हजार में शुरू हुआ था, जबी राज्य जन्मा था, लेकिन कॉंग्रेस सरकार ने उसे लटका कर छोड़ दिया, यूपी से क्लियरंस न मिलने का बहाना बनाया गया, जबकि केंद्र में इनकी सरकार और यूपी में उनके भागिदरों की सरकार थी, ये काम भी तब भी पुरा हुआ, ये काम तब पुरा हुआ, जब भाजपा की डबल इंजिन सरकार आई, ये ब्रेक लगाने वाले फिर से मोके की तलास में बैटे हैं, लेकिन अब उत्राखन को गती चाहिए, उत्राखन को प्रगती चाहिए, उत्राखन को लगाकार डबल इंजिन की सरकार चाहिए,